प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका स्वागत है आज के इस क्लास में और मैं शुभम तिवारी आप सबका CREATORSSUPER30 में स्वागत करता हूं। आज हम लोग reasoning के एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम है alphabet टेस्ट। देखिए, alphabet टेस्ट एक ऐसा चैप्टर है आपको जो लगभग प्रत्येक जनरल कंपटीशन में, जितने भी जनरल कंपटीशन के एग्जामिनेशंस होते हैं उन सब में इस चैप्टर से कम से कम जो सवाल पूछे जाएंगे वो कम से कम आपको पूछे जाते हैं आपको टू मार्क्स का। दो नंबर का सवाल तो इस चैप्टर से आता ही आता है। आप किसी भी परीक्षा में चले जाओ, आप इधर आप एसएससी का परीक्षा दे रहे हैं, railway का परीक्षा दे रहे हैं, बैंक का परीक्षा दे रहे हैं, एमबीए एंट्रेंस दे रहे हैं, ईटीसी, एलआईसी, किसी भी परीक्षा में आप चले जाओगे, यहां पे इस चैप्टर से आपको कम से कम दो नंबर का सवाल और ज्यादा से ज्यादा पांच नंबर का सवाल इस चैप्टर से पूछा जा सकता है। हम लोग इस चैप्टर को पूरे डिटेल्ड में आराम से समझेंगे और आप विद्यार्थियों घर बैठ के अच्छे से इसका नोट्स बनाइएगा और जहां भी दिक्कत आएगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, हम लोग आपको इसका जवाब देंगे, आपके डाउट को क्लियर करने का प्रयास करेंगे। तो ये alphabet टेस्ट के बारे में थोड़ा जानकारी हम लोग लेते हैं। तो देखिए, alphabet जो चैप्टर है आपका, ये जो चैप्टर है इसको हिंदी में वर्णमाला कहा जाता है। हिंदी में इसको वर्णमाला कहा जाता है। वर्णमाला मतलब क्या है? वर्णों का समूह। alphabet को आप परिभाषित अगर करेंगे तो कहा जाता है group of letters is called alphabet. वर्णों के समूह को वर्णमाला कहा जाता है। और ये जो चैप्टर है आपका alphabet टेस्ट जो है वो देखिए, ये इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए क्योंकि यह चैप्टर केवल अपने आप के लिए तो दो नंबर और पांच नंबर तक ये पूछा जा सकता है, दो तीन चार पांच नंबर का पूछा जा सकता है, लेकिन इस चैप्टर का जरूरत आने वाले तीन चार पांच चैप्टर में आपको पड़ेगा। अगर आप alphabet अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर होगा जिसका नाम है कोडिंग डिकोडिंग, उसके बाद चलेंगे हम लोग आगे बढ़ेंगे इनपुट एंड आउटपुट, फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग, आगे मिलेगा क्लासिफिकेशन, एनालॉगी, finding out missing one. मतलब क्या है, आप देख सकते हैं कि कहीं न कहीं आने वाले पांच छह चैप्टर्स के लिए इस चैप्टर की जरूरत है। तो चलिए समय के महत्व को समझते हुए हम लोग शुरुआत करते हैं इस चैप्टर का। देखिए, सबसे पहले जब आप alphabet पढ़ रहे हैं तो आपको यह चीज पता होना चाहिए कि alphabet एक ऐसा चैप्टर है जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, क्योंकि कोई भी अगर हमसे पूछेगा कि बताओ alphabet सुनते ही आपके दिमाग में क्या आ रहा है, तो आप जवाब देंगे कि alphabet सुनते ही हमारे दिमाग में आ रहा है ए बी सी डी। मतलब alphabet का मतलब ही होता है ए से लेकर जेड तक। मतलब यह एक ऐसा चैप्टर है जो बचपन से इसके बारे में हम लोग बहुत सारी बातों को जानते आए हैं, पढ़ते आए हैं और समझते आए हैं। जैसे कुछ पॉइंट्स आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा जो लिखा हुआ है कि some points is commonly known to everyone. कुछ ऐसे बिंदु हैं जो ऐसा माना जाता है कि इस स्टेज पर कोई बच्चा अगर जनरल कंपटीशन का तैयारी कर रहा है तो उसको इन सारे पॉइंट्स के बारे में कहीं ना कहीं जानकारी होगी। जैसे सबसे पहला पॉइंट क्या हम लोगों को जनरली पता होता है, तो there are 26 letters in alphabet. वर्णमाला में 26 अक्षर होते हैं। ये भी थोड़ा एक चीज यहां पे आप नया सीखेंगे। आप देखिए ए बी सी डी दो तरीका से आप लिखते होंगे, एक बड़ा अक्षर और एक जो आता है स्मॉल लेटर जिसको बोलते हो आप। ये दो तरीका से आप एबीसीडी को लिखते हैं। इसी का एक नया शब्द जान लो जो परीक्षा में कभी-कभी आपको पूछेगा। ये बड़ा अक्षर जो कैपिटल लेटर ऑफ alphabet होता है, इसी को बोला जाता है अपर केस, और जो ये स्मॉलर लेटर होता है इसको बोला जाता है लोअर केस। मतलब कभी भी परीक्षा में आपको दिख जाए अपर केस ऑफ alphabet, इसका मतलब समझना है आपको कैपिटल लेटर ऑफ alphabet, और कहीं भी अगर दिख जाए लोअर केस ऑफ alphabet तो इसका मतलब समझना है आपको स्मॉल लेटर ऑफ alphabet. तो वर्णमाला में ये चीज आपको दिमाग में होना चाहिए। दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वह यह है आपका कि alphabet में पांच वॉवेल होते हैं, ये सब लोगों को पता है, और वॉवेल को हिंदी में कहा जाता है स्वर। उसके अलावा जो बचे हुए 21 अक्षर होंगे उनको कॉन्सोनेंट कहा जाता है और इसको हिंदी में कहा जाता है व्यंजन।
फिर देखिए alphabet में अगर बोला जाए फर्स्ट हाफ ऑफ alphabet, तो ये तेरह अक्षरों का होगा जो ए से लेकर एम तक होगा। और अगर सेकेंड हाफ बोला जाए तो यह भी तेरह अक्षरों का होगा जो एन से लेकर जेड तक होगा। First half second half, Hindi वाले विद्यार्थियों ध्यान देंगे, फर्स्ट हाफ को हिंदी में बोलेगा प्रथम अर्धांश। देखिए आधा तो कभी-कभी लिखता ही है, लेकिन ये शब्द का ज्यादातर railway के परीक्षा में, एसएससी के परीक्षा में अगर आप जाएंगे तो वहां देखेंगे प्रथम अर्धांश और द्वितीय अर्धांश लिखा हुआ होता है, जिसका मतलब होता है first half and second half. फिर अगर कभी भी आगे आपको जो मिलेगा ही मिलेगा, जब हम क्वेश्चंस पे आएंगे, अभी तो चूंकि इंट्रोडक्शन है alphabet का, अभी उसके बेसिक्स के बारे में जान रहे हैं, जब आप क्वेश्चंस बनाने आएंगे तो वहां पे दिखेगा इन सीक्वेंस। इन सीक्वेंस का मतलब ए से लेकर जेड तक लिखना है उसी क्रम में, A B C D E F, ये जो चीज हो गया इसी को बोला जाता है इन सीक्वेंस, क्रमानुसार, क्रमानुसार। और अगर लिखा जाए ऑपोजिट सीक्वेंस तो इसका मतलब हो जाएगा जेड से लेकर ए तक। तो यह कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हम लोग को मेमोराइज होना चाहिए, पता होना चाहिए, और उम्मीद करते हैं कि सारे लोग इस पॉइंट को समझ रहे होंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो हमारा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट alphabet का आपके सामने स्क्रीन पे है, जिसको कहा जाता है पोजीशन ऑफ alphabet, वर्णमाला का स्थान। भाई ये तो चर्चा करेंगे ही करेंगे, उसके पहले एकदम दिमाग, आंख, कान सब खोल करके बैठ जाओ, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये वी भी यहाँ पे एन लगा के तब आई हम लगाएंगे, ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एकदम ये एन टर्म तक चले जाओ, ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका ये टॉपिक, क्योंकि इस टॉपिक से हर परीक्षा में आपको सवाल आता है और ये जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके बिना आप reasoning का कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। अगर आप एक विद्यार्थी हैं, तैयारी कर रहे हैं सामान्य प्रतियोगिता का, तो आपको वर्णमाला का स्थान एकदम जुबान पे याद होना चाहिए। तो देखिए वर्णमाला का स्थान क्या होता है। वर्णमाला का स्थान कहने का मतलब है ए बी सी डी से लेकर जेड तक जो 26 अक्षर होते हैं उनको उसी क्रम में आप न्यूमेरिकल वैल्यू दे दीजिए और वह जो वैल्यू आएगा उसी को पोजीशन ऑफ alphabet कहा जाता है। जैसे ए का पोजीशन वन होता है, बी का पोजीशन टू होता है, सी का थ्री, एफ का 6, आई का 9, टी का 20, वाई का 25, जेड का 26। और ये पोजीशन आपको एकदम याद करना होगा। कोई भी आपको ए बोले तो आपके दिमाग में 1 आ जाना चाहिए, कोई भी क्यू बोले तो आपके दिमाग में 17 आ जाना चाहिए, कोई भी भी बोले तो आपके दिमाग में 22 आ जाना चाहिए। मतलब पोजीशन ऑफ alphabet एकदम आपके जुबान पे होना चाहिए। और इसको याद करने का हम तरीका आपको बताते हैं। देखिए, एक तो इसको याद करने का तरीका है जो हमारा ट्रेडिशनल मेथड है, कन्वेंशनल मेथड है। कन्वेंशनल कहने का मतलब परंपरागत, मतलब जो शुरू से हम लोग अप्लाई करते हैं किसी भी चीज को याद करने का, वह कौन सा मेथड है? तो वह मेथड है रटने वाला, रट्टा मारने वाला जो मेथड होता है कि अपने आप को तोता के तरह ट्रीट कीजिए और रट लीजिए इसको। ए का 1, बी का 2, सी का 3, डी का 4, आई का 9, जे का 10, एम का 13, एल का 12, ऐसे करके प्रत्येक लेटर का पोजीशन आप रट जाइए और ये आपके लिए पहला तरीका होगा इसको याद करने का। अब कुछ बच्चा सोचेगा कि सर रटने के अलावा भी कोई उपाय है क्या जिससे पोजीशन ऑफ alphabet याद किया जा सकता है? तो एकदम है उपाय। वह उपाय क्या है तो देखिए अगले स्क्रीन पर आपके सामने आ रहा है, ये देखिए क्या है। तो इसके लिए कुछ ट्रिक्स आते हैं। पोजीशन ऑफ alphabet याद करने से, करने के लिए कुछ ट्रिक्स आते हैं। जैसे ही ट्रिक बच्चा सुनता है दिमाग एकदम खुश हो जाता है, नहीं कि चलो अब ट्रिक कुछ मिलेगा जिससे हम लोग याद कर लेंगे। तो सबसे पहले आप समझो बात को विद्यार्थियों, ट्रिक जो होता शब्द है वो MATHS में अच्छा लगता है, लेकिन reasoning में ट्रिक नाम का, reasoning का मतलब क्या होता है? reasoning का मतलब क्या होता है? तो इसका परिभाषा होता है कि हम लोग हमेशा एक कथन के निष्कर्ष को निकालते हैं कुछ रूल्स को फॉलो करके। मींस what, reasoning में कोई ए प्लस बी का होल स्क्वायर नहीं होता है। यहां पे जो भी ट्रिक आपको मिलेगा वो क्रिएट किया हुआ है जिसके माध्यम से हम लोग चीजों को याद कर सकते हैं। जैसे देखिए, अब आपको यहां पे समझना होगा, अब ट्रिक के बारे में देखिए कैसे पोजीशन ऑफ alphabet याद करेंगे। तो सबसे पहला ट्रिक आपके सामने स्क्रीन पे है, C F I L O R U X. देखिए हमने alphabet के 8 अक्षरों को लिख दिया। कौन-कौन सा वो अक्षर है सो देखिएगा। वो हमारे पास है सी है, एफ है, आई है, एल है, ओ है, आर है, यू है और क्या है आपका एक्स है। और इसी 8 अक्षरों को हम लोग क्या बोलेंगे? हम लोग बोलेंगे सीफीलोरक्स। क्या बोलेंगे हम लोग? हम लोग इसको बोलेंगे सीफी, सीफी लॉरक्स। देखिए ये इसको पढ़ने का तरीका है, सीफी लॉरक्स, एकदम बोलना है मन में, सीफी लोरक्स मींस व्हाट। सी का पोजीशन थ्री, एफ का पोजीशन सिक्स, आई का पोजीशन नाइन, एल का पोजीशन ट्वेल्व, ओ का फिफ्टीन, आर का एटीन, यू का ट्वेंटी वन और एक्स का ट्वेंटी फोर। अब ये जैसे ही आपने सीफिलोरक्स को याद कर लिया, कम से कम आपको आठ अक्षरों का पोजीशन तो याद हो ही जाएगा। कोई हमसे पूछेगा कि आई का पोजीशन बताओ, हमको तो ये याद नहीं है कि भाई सीफिलोरक्स, अ, आई का पोजीशन क्या होता है, लेकिन हमको ये याद है कि सीफिलोरक्स से पोजीशन याद किया जा सकता है। कैसे? तो देखिए यहां पे दिख रहा होगा three six nine twelve fifteen eighteen twenty one twenty four. कहने का मतलब क्या है, कितना का मल्टीपल में है? देखिए थ्री का मल्टीपल में है कि नहीं है। अब हमसे कोई पूछा आई का पोजीशन, हम अपने मन में काउंट करेंगे सी एफ आई। अच्छा, सीफिलोरक्स में आई थर्ड नंबर पे आता है और थ्री का मल्टीपल है, थ्री इंटू थ्री मतलब आई का पोजीशन कितना हो जाएगा, नाइन। कोई हमसे पूछेगा आर का position, C F I L O R, अच्छा आर सिक्स्थ पे आता है, तीन का मल्टीपल होता है सीफिलोरक्स, सिक्स इंटू थ्री, आर का कितना पोजीशन हो जाएगा, एटीन। तो एक शब्द आपको याद कर लेना है सीफिलोरक्स। जैसे ही इसको याद करोगे कम से कम आठ अक्षर नहीं, कम से कम सोलह अक्षर याद हो गया आपको। सोलह अक्षरों का पोजीशन आपको याद हो चुका है या याद नहीं हुआ है तो आप जीवन भर कभी भी इसको लिखने में तो आप गलती नहीं करोगे। कैसे नहीं करोगे इसे देखो, कॉमन सेंस लगाएंगे हम लोग। सी का पोजीशन है थ्री, तो डी का पोजीशन कितना होगा, तो सी के बाद डी आता है फोर होगा। एफ का पोजीशन है सिक्स, एफ के बाद वाला लेटर कौन सा आता है, जी, तो जी का पोजीशन कितना हो गया, सेवन। आर का पोजीशन है एटीन, हमसे कोई पूछा एस का पोजीशन बताइए, तो भाई अठारह के बाद आर के बाद एस आता है तो अठारह के बाद कितना हो जाएगा, उन्नीस। मतलब अगर आप एक वर्ड मेमोराइज कर लिए सीफिलोरक्स, इट मींस कि आपको सोलह अक्षरों का position means each letter of सीफिलोरक्स and just preceding letter, just इसके, सॉरी फॉलोइंग लेटर, जो जस्ट इसके बाद वाला लेटर का पोजीशन आपको याद हो जाएगा। तो एक तो ट्रिक आपके सामने आ गया सीफिलोरक्स किसी भी पोजीशन को याद करने के लिए। दूसरा ट्रिक देखिए क्या होता है। दूसरा जो ट्रिक है आपका, यहां पे देखिए दूसरा जो ट्रिक है आपका वो बहुत फेमस वर्ड है, ये आप लोग बुक्स में भी देखते होंगे, दैट इज इजोटी। बस दो ही शब्द आपको याद करना है, एक याद करना है सिफिलोरक्स और दूसरा याद करना है एजोटी। सिफिलोरक्स जो होता है वो तीन का मल्टीपल होता है और इजोटी जो होता है वो पांच का मल्टीपल होता है। देखिए तो यहां पे क्या होगा, कोई हमसे ओ का पोजीशन पूछेगा तो हम सिफिलोरक्स में भी ओ आता है, इजोटी में भी ओ है, जैसे भी आप चाहें आप उसको बतला सकते हैं। तो इन दोनों ट्रिक्स का यूज करके आप पोजीशन ऑफ alphabet को याद कर सकते हो। और एकदम एक बात गांठ बांध लो, चूंकि ये वर्चुअल क्लास है इसलिए अभी हम आपसे पूछ तो नहीं पाएंगे हर लोगों से, लेकिन जब आप अगर ऑफलाइन क्लास में मेरे बैठते तो ये चीज आपको अगले दिन सुनाना ही पड़ता है, alphabet का छब्बीस अक्षर का पोजीशन। और आप लोग भी बिना पोजीशन याद किए alphabet को आगे नहीं बढ़ेंगे, आगे नहीं पढ़ेंगे, पहले पोजीशन ऑफ alphabet याद करेंगे और उसके बाद ही आगे बढ़ना है। जब आपको लग जाए कि पोजीशन ऑफ alphabet याद हो गया है तो अपने आप चेक कीजिए कि हमको कैसे याद हुआ है कि नहीं। कैसे चेक करेंगे पोजीशन याद हुआ है कि नहीं, ये चेक करने का भी हम आपको उपाय बतलाते हैं। आप इसके लिए क्या करो, अब चेक कर रहे हैं हम लोग कि पोजीशन हमको याद हुआ है कि नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे ना कि कुछ कुछ नाम सोचेंगे। जैसे सबसे पहले हम अपना नाम लिख देंगे S H U B H A M, Shubham. अब हम देखेंगे कि इसके प्रत्येक लेटर का पोजीशन हम बतला पा रहे हैं कि नहीं। तो हमको चलो हम चेक करते हैं, एस का नाइनटीन, एच का एट, यू का पोजीशन हमको याद नहीं आ रहा है। आप क्या करो, जहां पे पोजीशन ऑफ alphabet लिखे हुए हो उस पेज को पलटो और देख लो। अच्छा, यू का पोजीशन होता है ट्वेंटी वन, बी का टू, एच का एट, ए का वन, एम का थर्टीन। फिर क्या करो, और कम से कम बीस वर्ड लिखना है। ये पहला वर्ड था हमारा। अब हम एक और वर्ड क्या करते हैं, हम लिख लेते हैं लोटस। लोटस। अब यहां पे क्या फायदा होगा सो तुम ध्यान दो। एल का पोजीशन ट्वेल्व हमको याद था, ओ का पोजीशन फिफ्टीन याद था, टी का पोजीशन ट्वेंटी याद था, यू का अभी थोड़ा देर पहले यू का पोजीशन हमको याद नहीं था, लेकिन जैसे ही हम यहां पे यू के पास आए तो अभी हम लोगों ने देखा था कि यू का पोजीशन इक्कीस होता है, तो इस जगह पे आपको यू का पोजीशन देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका दिमाग उसको मेमोराइज कर लेगा उस चीज को कि अभी जस्ट हमने यू का पोजीशन देखा था और फ्रैक्शन ऑफ टाइम में वो चीज आपके दिमाग में बैठ जाता है। तो इसलिए हमेशा याद रखिए कि इसको मेमोराइज कीजिए, कुछ वर्ड्स लिखिए, और यह एक प्रक्रिया है। reasoning एक प्रोसेस होता है। ये एक दिन में यहाँ पे कोई ओवरनाइट सुपरस्टार यहाँ नहीं बन सकते हो। उसके लिए आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा, एक दिन, दो दिन, तीन दिन ये प्रक्रिया को फॉलो करना होगा और धीरे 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 ये चीज आपके दिमाग में बैठ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको पोजीशन ऑफ alphabet का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। चलिए हम लोग अपने टॉपिक नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। पहला टॉपिक था हमारा पोजीशन ऑफ alphabet और दूसरा और महत्वपूर्ण टॉपिक क्या है हमारा, लिखा हुआ है आपको हेडिंग ऑपोजिट ऑफ alphabet. विद्यार्थियों फिर से हम बताएंगे, पोजीशन याद करना बहुत जरूरी है, उसी से सारा टॉपिक कोरिलेटेड होता है आपका, इसीलिए पोजीशन ऑफ alphabet को एकदम याद कर लीजिएगा। अब देखिए अगला हमारा टॉपिक है ऑपोजिट ऑफ alphabet, वर्णमाला का विपरीत। थोड़ा समझिए ये क्या लिखा हुआ है, ये चीज तो आपको नोट डाउन कर लेना है और इस पे अभी हम चर्चा करेंगे। उसके पहले थोड़ा सा आप यहां पे स्क्रीन पर ध्यान देंगे। कुछ समय पहले हम लोगों ने दो पॉइंट्स देखा था, एक था इन सीक्वेंस, सबसे पहला जो पॉइंट हम लोगों ने देखा था मेमोराइज जो होता है, और दूसरा पॉइंट था हमारा इन ऑपोजिट सीक्वेंस। देखिए जब कभी भी लिखा रहे आपको कि वर्णमाला को क्रम में लिखे तो आप कैसे लिखते हैं, A B C D dot dot Z तक। और जब कभी भी लिखा रहता है कि वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखे, ऑपोजिट ऑर्डर में लिखे, तो आप कैसे लिखते हैं, Z Y X W V ऐसा करके आप लिखते हैं, मतलब जेड टू ए लिखते हैं। आप क्या देख रहे हैं, आप देख क्या रहे हैं कि जब ए से जेड तक लिखा हुआ था और जैसे ही इसको उल्टा कर दिया तो ए के जगह क्या आ गया, जेड, और जेड के जगह क्या आ गया, ए, बी के जगह क्या आ गया, वाई, वाई के जगह क्या आ गया, बी, सी के जगह क्या आ गया, एक्स, एक्स के जगह क्या आ गया, सी, डी के जगह क्या आ गया, डब्ल्यू, डब्ल्यू के जगह क्या आ गया, डी। मतलब आप यह कह सकते हैं कि सर ए का उल्टा जेड होता है और जेड का उल्टा क्या होता है, ए, बी का उल्टा वाई होता है और वाई का उल्टा क्या होता है, बी। इतना तो चीज आपको ये बातें तो समझ में आ रही होंगी आप लोगों को। अब थोड़ा देखिए, अब ये क्या लिखा हुआ है, इस चीज को समझने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा इसको एक बार पढ़ना होगा। लिखा हुआ है कि if the position sum of any two letters of English alphabet is 27, then both letters are opposite to each other. Means ठीक है, हमको एक तरीका है इससे जिससे पता चल रहा है कि ए का उल्टा जेड, बी का वाई, सी का एक्स, लेकिन ये चीज हमको याद रखना होगा। क्यू का उल्टा क्या होता है, एल का उल्टा क्या होता है, ए जेड बी वाई, ये सब तो शुरुआत का अक्षर है तो तीन चार अक्षर आपको याद हो गया होगा।
लेकिन जब बीच में जाएंगे, भी का उल्टा क्या होता है, आई का ऑपोजिट में कौन सा लेटर होता है, तो इस चीज को समझने के लिए एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा कि अगर वर्णमाला के किसी भी दो अक्षरों का स्थान योग, स्थान योग में कहने का मतलब पोजीशन सम, ये जो आप देख रहे हैं ना यहां पे लिखा हुआ है पोजीशन सम, इसी को हिंदी में कहा जाता है स्थान योग, स्थान योग। अब यहां पर देखिए क्या बोल रहा है कि अगर किसी भी दो लेटर का पोजीशन का योग, मतलब किसी भी दो अक्षर का पोजीशन आपस में जोड़ो और जोड़ने के बाद अगर रिजल्ट 27 हो जाए, इसका मतलब वो दोनों लेटर एक दूसरे का ऑपोजिट होता है। जैसे आप यहां पर देखिए थोड़ा सा, जैसे ए का पोजीशन 1, जेड का 26, बी का 2, वाई का 25, सी का 3, एक्स का 24, डी का 4, डब्ल्यू का 23। अब देखिए अगर ए और जेड एक दूसरे का ऑपोजिट है तो उसको इस फॉर्मूला को फॉलो करना होगा। यहां पर देखिए 26 प्लस 1 कितना होगा, 27। भाई यही तो फॉर्मूला कह रहा है कि अगर दो अक्षरों का पोजीशन सम 27 हो जाए तो दोनों अक्षर एक दूसरे का ऑपोजिट हो जाता है। जैसे 26 प्लस 1 27, मतलब ए और जेड ऑपोजिट है एक दूसरे का, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। देखिए सी का पोजीशन 23, एक्स का 24, जोड़ दो 24 प्लस 3 27, मतलब सी का ऑपोजिट क्या होगा, एक्स होगा। तो एक बात आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर हमको पोजीशन याद हो जाए तो हम alphabet के किसी भी लेटर का पोजीशन ऑपोजिट आराम से बतला सकते हैं। इतना तो आपको दिमाग काम कर रहा होगा अभी। फॉर एन एग्जाम्पल, हमसे कोई पूछ देता कि बताइए कि सी का ऑपोजिट क्या होगा, अभी तो यहां से देखकर तुरंत बतला दे रहे होगे एक्स, लेकिन अब कैसे हम निकालेंगे? हर लेटर का ऑपोजिट निकालने का एक ही तरीका है। क्या है वो तरीका कि सी का पोजीशन 3 होता है ना आपका, अब क्या करो 27 में से बस 3 को माइनस कर दो, रिजल्ट आ जाएगा 24, और 24 पे क्या होता है एक्स, मतलब सी का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। क्योंकि फॉर्मूला ही कहता है कि दो लेटर तभी ऑपोजिट हो सकते हैं जब उन दोनों का पोजीशन का सम 27 हो जाता है। मींस कोई भी लेटर, जैसे हमसे कोई आज पूछ देता कि सर जे का ऑपोजिट आप बतलाइए, तो हमको ऑपोजिट याद नहीं है, हम क्या करते, जे का तुरंत पोजीशन याद करते। अच्छा जे का पोजीशन 10 होता है, 27 में से 10 को घटा देंगे कितना आ जाएगा 17, और हमको 17 पे क्या होता है पता है, 17 पे कौन सा लेटर आता है, क्यू आता है। मींस जे का ऑपोजिट क्या हो गया, क्यू, और क्यू का ऑपोजिट क्या हो गया, जे। क्लियर है यहां तक? मींस पोजीशन अगर याद हो जाए तो अपोजिट भी याद हो जाता है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है अगर आप इस फॉर्मूला को समझ गए हैं तो। अब एक विद्यार्थी क्या बोला, या मन में आप लोग सोच रहे होंगे कि सर अगर पोजीशन याद नहीं होगा तो क्या ऑपोजिट भी याद नहीं होगा? तो सर ने बोला कि नहीं, याद तो अभी हो जाएगा, अगर आप अभी इस लेक्चर को देख रहे होंगे, इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो अगले 2-3 मिनट में ही आपको alphabet के प्रत्येक लेटर का ऑपोजिट याद हो जाएगा, इसका हम गारंटी लेते हैं। कैसे याद होगा तो उसके लिए कुछ ट्रिक्स होते हैं जिसको आपको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। तो चलिए इस सबको नोट डाउन कर लीजिएगा, वीडियो पॉज करके इसको नोट डाउन करके तभी आगे बढ़ना है। बिना नोट डाउन किए कभी भी ऑनलाइन क्लास को नहीं करना है। कुछ लोग उसको मूवीज की तरह ऑनलाइन क्लास को करते हैं, वेब सीरीज देख रहे हैं, अरे क्लास कर रहे हो ना भाई, मूवी देखना, क्लास करना, न्यूज देखना, हर किसी का प्रोसेस अलग होता है। अगर आप क्लास करें तो एक पेन पेपर जरूर अपने पास रखें, जो चीज आप नोट डाउन करते जा कर रहे हैं वह चीज आपके लिए हमेशा रहेगा, हमेशा आपको मेमोराइज करने में आसान होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। हम लोग अब देखते हैं ट्रिक्स के बारे में कि कैसे हम लोग किसी भी alphabet के ऑपोजिट को याद कर सकते हैं ट्रिक्स के माध्यम से। तो देखो, ऑपोजिट याद करने का बहुत सुंदर सा ट्रिक आता है। क्या है वो ट्रिक? तो यहां पे थोड़ा बोर्ड पे देखना है आप लोगों को। कुछ वर्ड्स हैं, जैसे हमने पहले ही बोला है आप लोगों को कि यहां पर कुछ ए प्लस बी का होल स्क्वायर नहीं होता है reasoning में। reasoning में हर एक बात के लिए ट्रिक बनाया गया, इजाद किया गया है आपको। हर कोई अपने अपने तरीका से समझाता है। हम जो आपको तरीका बताएंगे याद करने का, उसके लिए कुछ आपके जीवन से प्रतिदिन यूज होने वाले कुछ अंग्रेजी के शब्दों को हमने पिक किया है, जिसके माध्यम से आप alphabet के प्रत्येक अक्षरों का विपरीत बतला सकते हैं। चलिए देखते हैं थोड़ा सा, एक मिनट, देखिए क्या है, क्या है वो ट्रिक्स। सबसे पहले जो पहला वर्ड है आपके सामने वह है यू और एफ। इसको यू एफ को हम लोग बोलेंगे उफ। हम लोग बोलते हैं ना, उफ कितनी गर्मी है, है कि नहीं, ऐसा कहते हैं ना हम लोग, उफ कितनी ठंडी है। तो उफ पहला शब्द क्या है आपके लिए, उफ। दूसरा शब्द देखिए क्या है, बाई, बी वाई बाई। तीसरा शब्द है आपके लिए एम एन। एम एन को हम लोग क्या बोलेंगे? तो इसको हम लोग बोलेंगे मन, हिंदी में उफ बाई मन। और चौथा शब्द है आपके लिए पी के। मूवी देखे हो ना, पी के मूवी, वही है। कौन कौन सा शब्द है देखिए, उफ बाई मन पी के। पांचवा शब्द है आपके लिए शर्ट। प्रतिदिन शर्ट आप लोग पहनते हैं। शर्ट के लास्ट में बस आपको क्या करना है, एक और लेटर जोड़ देना है जी, जिससे यह बन जाता है शर्ट जी। क्या बन जाता है? शर्ट जी। छठा शब्द है लव। ये शब्द तो बहुत सुन रहे होगे तुम लोग अभी, लव। तो देखिए टोटल आपके पास छह वर्ड्स हैं जिसको याद करना है और आपको alphabet का लगभग प्रत्येक अक्षरों का ऑपोजिट आपको याद हो जाएगा। कौन कौन सा एक बार मैं फिर से बोल देता हूं, उफ बाई मन पी के लव सर्ट जी या सर्ट जी लव। तो अब थोड़ा सा देखिए इससे ऑपोजिट कैसे याद होता है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर इससे ऑपोजिट कैसे याद होता है। ध्यान दीजिए, यू का पोजीशन 21, एफ का पोजीशन 6, 21 और 6 कितना होगा 27, मतलब यू और एफ एक दूसरे का ऑपोजिट है। बाई, बी और वाई एक दूसरे का ऑपोजिट है। मन, एम और एन एक दूसरे का ऑपोजिट है। पी के, पी और के एक दूसरे का ऑपोजिट है। देख लीजिए ना, पी का 16 होता है, के का 11 होता है, जोड़ दोगे दैट इज 27, 27 हो जाएगा। अब इधर आ जाइए, जब दो दो अक्षर का था उफ बाई मन पी के, वो हमको याद हो गया। अब हमारे पास है शर्ट जी और लव। यहां पे ऑपोजिट याद कैसे करना है, तो मेरा बात ध्यान से सुनना। शर्ट जी को दो दो अक्षरों के ग्रुप में डिवाइड कर दो, लव को भी दो दो अक्षरों के ग्रुप में डिवाइड कर दो, रेगुलर दो दो अक्षर। मतलब हमसे कोई अगर पूछे ना कि सर लव का स्पेलिंग क्या होगा, तो आप क्या बोलते हैं, एल ओ भी बोल देते हैं ना। ऐसे नहीं बोलना है, थोड़ा पॉज लेके बोलना है। कोई हमसे अब पूछेगा ना कि लव का स्पेलिंग क्या होता है, तो अब आप कहिएगा एल ओ, थोड़ा पॉज लीजिएगा और बोलिएगा भी ई। क्या बोलेंगे? एल ओ भी ई। कोई हमसे पूछेगा ना सर्टजी का स्पेलिंग क्या होता है, जैसे होता है ना पबजी गेम खेलते हो ना, वैसे ही है सर्टजी। अब सर्टजी का स्पेलिंग क्या बोलेंगे?
एस एच, थोड़ा पॉज लेंगे, I R T G. Sir जी का स्पेलिंग क्या होगा? S H I R T G, जिससे क्लियर हो गया कि एस और एच एक दूसरे का ऑपोजिट है, आई और आर एक दूसरे का ऑपोजिट है, जी और T, G T Grand Trunk Road. देखो कैसे भी याद रखो, याद करना इंपॉर्टेंट है। G T Grand Trunk Road बोलते हैं ना, वहां से भी याद हो जाएगा, जी का ऑपोजिट टी होता है। उसी प्रकार लव का एल ओ भी, एल का ऑपोजिट ओ, ओ का एल, भी का ई, ई का भी। क्लियर हो गया सब लोगों को? मतलब देखो दो चार छह आठ और छह चौदह और चार अट्ठारह, अभी तक हम लोगों ने 18 अक्षरों का ऑपोजिट याद कर लिया। अगर हमको ये शब्द याद हो जाए और इन शब्दों का स्पेलिंग याद हो जाए, और उम्मीद करते हैं आप सबको ये शब्द पहले से पता होगा और इसका स्पेलिंग भी आप लोगों को याद हो गया होगा या पहले से याद होगा। लेकिन alphabet में टोटल 26 अक्षर होते हैं। यहां पे आपको टोटल कितने आए अभी? 18 आए हैं, आठ अक्षर और बचे हुए हैं। उन आठ अक्षरों में दो अक्षरों का ऑपोजिट तो सबको पता होता है, वह कौन सा दो अक्षर है। सो देखिए, सबसे पहला है ए और जेड। ये तो कोई नहीं भूलता है कि ए का ऑपोजिट जेड होता है और जेड का ऑपोजिट ए होता है। अब हो गया बीस अक्षर, बचा कितना अक्षर? छह अक्षर और बचा हुआ है। वह छह अक्षर कौन कौन सा है सो देखिए थोड़ा सा। आठवां है सी एक्स, इधर हम लिख देते हैं। नाइन्थ है आपका जे क्यू और टेंथ है आपका डी डब्ल्यू। देखो यही तीन ऐसा अक्षर है आपको जो थोड़ा सा आपको मेमोराइज करना है, सी एक्स, जे क्यू और डी डब्ल्यू। अब देखिए इन तीनों का भी याद करने के लिए, इन तीनों को याद करने के लिए आपको अलग-अलग तरीका से आप इसको याद कर सकते हैं। जैसे एक विद्यार्थी हमसे बोला कि सर सी एक्स को याद करने के लिए क्या हम लोग इसको चेन्नई एक्सप्रेस बोल सकते हैं क्या? देखिए मूवी देखा है ना आप लोगों ने, सलमान खान साहब का एक मूवी है चेन्नई एक्सप्रेस। तो देखिए चेन्नई एक्सप्रेस से सी आ जाता है और एक्सप्रेस से एक्स आ जाता है, तो सी का ऑपोजिट क्या हो जाएगा? एक्स। अभी अगर आपने याद कर लिया चेन्नई एक्सप्रेस दिमाग में बैठ गया तो सी एक्स आपको याद हो जाएगा कि सी का ऑपोजिट एक्स होता है, एक्स का ऑपोजिट सी होता है। जे क्यू, जे क्यू को याद करने के लिए आप ऐसे याद कर सकते हैं, जैक एंड क्वीन, कार्ड में होता है ना पत्ती, जैक एंड क्वीन, ऐसे याद कर सकते हो। डी डब्ल्यू, इसको भी याद करने के लिए तरह तरह का बच्चा सब दिमाग लगाता है। आप इसको बोल सकते हो दारू वाला, दारू वाला। ये दारू पीने वाला नहीं है, दारू वाला टाइटल भी होता है आपका, दारू वाला, डी डब्ल्यू। एक बच्चा बोला सर दिल वाले नहीं बोल सकते हैं क्या? हम बोले क्यों नहीं बोल सकते हो, दिल वाले कह दो, है कि नहीं, दारू वाला कह दो, कुछ भी कहो, दिल्ली वाली कह दो, दिल्ली वाला कह दो, लेकिन आपको एक बात याद होना चाहिए कि डी का डब्ल्यू होता है, यह बस इंपॉर्टेंट है। तो ये रहा ट्रिक जिसके माध्यम से आप alphabet के ऑपोजिट अक्षरों को आराम से क्या कर सकते हो, मेमोराइज कर सकते हो। क्लियर हो गया? मतलब अभी तक हम लोगों ने दो पॉइंट्स को पढ़ा है। अभी तक हम लोगों ने क्या किया है, अभी तक हम लोगों ने दो पॉइंट्स को पढ़ा है। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा है पोजीशन, जिसका मतलब है ए से लेकर जेड तक का पोजीशन आपको याद करना है। और दूसरा हम लोगों ने पढ़ा है ऑपोजिट ऑफ alphabet, जिसका मतलब alphabet के प्रत्येक लेटर का ऑपोजिट आप लोग को याद करना है। क्लियर हो गया यहां तक? चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग अपने अगले टॉपिक को देखते हैं। क्या है हमारा अगला टॉपिक? तो अगर आप लोगों ने पिछले टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है concept of left and right. और ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि अब धीरे-धीरे हम लोग क्वेश्चंस की ओर बढ़ रहे हैं, हमारा बेसिक्स धीरे-धीरे क्लियर हो रहा है और आगे हम लोग अब सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं, क्वेश्चंस की तरफ हम लोग अब मूव कर रहे हैं। देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ लेफ्ट और राइट क्या होता है, तो बहुत अच्छे से वहां पे लिखा हुआ है कि there is no any direction of alphabet और the letters of alphabet, they completely या टोटली डिपेंड्स ऑन our left और राइट। आसान शब्दों में समझिए कि वर्णमाला का या उसके किसी भी अक्षर का कोई अपना डायरेक्शन नहीं होता है, वो हमारे डायरेक्शन पे निर्भर करता है। मतलब जिधर मेरा लेफ्ट होगा उधर alphabet का भी लेफ्ट होगा, जिधर मेरा राइट होगा उधर alphabet का भी राइट होगा। ये बात एकदम दिमाग में बैठा लीजिए। और नॉट इवन फॉर alphabet, आप याद रखो कोई भी निर्जीव वस्तु, नॉन लिविंग थिंग्स कोई भी अगर है तो उसका कोई अपना दिशा नहीं होता है। जैसे आप कभी कार चला रहे हो, आपके साथ आपके पिताजी बैठे हुए हैं और वो आपको कहते हैं कि बेटा take a slight right turn after ten metres ahead, तो आप क्या करते हो, दस मीटर आगे जाते हो, राइट वाला इंडिकेटर ब्लिंक करते हो और गाड़ी को राइट घुमा देते हो। कभी नोटिस कर किया है आप लोगों ने, क्या वह उस गाड़ी का राइट था नहीं, वह उस व्हीकल का तो कोई लेफ्ट और राइट होता ही नहीं है, नॉन लिविंग थिंग्स तो डायरेक्शनलेस होता है। जिधर मेरा राइट था उधर उस व्हीकल का भी राइट था, जिधर मेरा लेफ्ट था उधर उस गाड़ी का भी लेफ्ट था। मींस alphabet में भी यही चीज होता है, alphabet में कोई उसका अपना बायां दायां नहीं होता है। अगर alphabet ए टू जेड के फॉर्म में लिखा हुआ है और हमसे कह दिया जाए फ्रॉम लेफ्ट, बाएं से जाने के लिए, या बाएं से तीसरा अक्षर कौन सा होगा, तो मेरा बायां किधर है, ए की तरफ है। और अगर बाएं से कहा जा रहा है तो हम हमेशा ए से किधर की ओर जाएंगे, जेड की तरफ जाएंगे, मतलब ये हो जाएगा फ्रॉम लेफ्ट। और अगर बोला जाए राइट से, दाएं ओर से, तो राइट से हमारा राइट किधर है, जेड की तरफ है। तो फ्रॉम राइट अगर बोला जाए हमको alphabet में, फ्रॉम राइट अगर बोला जाए तो हम लोग किधर से जाएंगे, जेड से किधर की ओर, ए की ओर। एक बात और यहां पे थोड़ा सा नोट डाउन कर लेना आप लोग, अगर आप नहीं जानते हैं तो। देखिए एक शब्द होता है फ्रॉम लेफ्ट, जो अभी ऊपर हम लोगों ने लिखा है, और एक शब्द है आपका फ्रॉम राइट। देखिए फ्रॉम लेफ्ट का मतलब क्या होता है, तो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। याद रखिएगा, कहीं भी लिखा रहे ना अगर कि बाएं से, या कहीं लिखा रहे आपको दाएं से, तो इसका मतलब क्या होगा, दाएं से जैसे ही बोला ना, इसका मतलब हो जाएगा फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। ये बात एकदम दिमाग में बैठा लो। फ्रॉम राइट बोले मतलब राइट से लेफ्ट की तरफ बोल रहा है। फ्रॉम लेफ्ट अगर बोले इसका मतलब लेफ्ट से किधर जाने को बोल रहा है, राइट जाने को बोल रहा है। ये बात आपके दिमाग में बैठा लेना है। दूसरा बात, गलती क्या बच्चे करते हैं वो भी समझिए। दूसरा बात क्या दिमाग में रखना है आपको कि कभी भी आपको यह याद नहीं करना है कि फ्रॉम लेफ्ट का मतलब ए टू जेड और फ्रॉम राइट का मतलब जेड टू ए। अगर तुमने ऐसा याद कर लिया, प्यारे विद्यार्थियों भरोसा रखिए हम पे, अगर आप लोगों ने इस प्रकार से गलत तरीके से याद कर लिया, बहुत लोग ऑनलाइन बतला भी देते हैं कि फ्रॉम लेफ्ट का मतलब ए टू जेड, ऐसा नहीं है। ये from left A to Z क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे नॉर्मल alphabet दिया हुआ है। हमारा बायां ए की तरफ है इसलिए ए से हम जेड की तरफ जा रहे हैं, हमारा दायां जेड की तरफ है इसलिए हम जेड से किधर की ओर जा रहे हैं, ए की ओर जा रहे हैं। अगर यही चीज ऐसा दिया रहता, मान लो यहां पे ए बी सी डी ऐसे लिखा हुआ है, एक चीज समझो, अगर रिवर्स में alphabet लिखा रहता Z Y X W V U T dot dot A तक, अब सोचो अगर हमसे यहां पे बोला जाता कि फ्रॉम लेफ्ट, तो अब देखो अब हमारा फ्रॉम लेफ्ट जो है, हमारा लेफ्ट किधर है, जेड की तरफ है, तो अब हम जेड से जाएंगे ए की तरफ। अगर बोला जाएगा फ्रॉम राइट आना है तो अब आप किधर से किधर जाएंगे, फ्रॉम राइट बोला जा रहा है तो अब आप किधर से किधर जा रहे हैं, ए से किधर की ओर जा रहे हैं, जेड की तरफ जा रहे हैं। मतलब ये बात तो कभी दिमाग में याद करना ही नहीं है कि फ्रॉम लेफ्ट किधर से होता है, फ्रॉम राइट किधर से होता है। बस एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जिधर मेरा लेफ्ट होगा उधर alphabet का भी लेफ्ट होगा, जिधर मेरा राइट होगा उधर alphabet का भी राइट होगा। क्लियर हो गया सब लोगों का? चलिए यहां तक सब लोगों का हो गया है तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप बाद में इसको नोट डाउन करेंगे या पॉज करके वीडियो को आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। अब थोड़ा देखिए एक एग्जाम्पल यहां पे दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल को थोड़ा समझते हैं और अगर इस चीज को हम लोग अच्छे से समझ जाएंगे तो हम लोग आगे चल करके क्वेश्चन बनाने में बहुत आसानी होगा। देखिए क्या है एग्जाम्पल हमारे पास, यहां पे लिखा हुआ है कि which letter is fourth to the right of seventh letter from the left in English alphabet. इसको हिंदी में कहा जाता है, आपको हिंदी में इसको क्या कहा जाता, हिंदी में अगर इसको लिखना होता हम लोगों को तो हिंदी में ऐसा लिखा जाता आपको कि बाएं से सातवें अक्षर, सातवें अक्षर के दाएं, के दाएं, के दाएं चौथा अक्षर, चौथा अक्षर, अक्षर कौन सा होगा, यही आपको बतलाना है। देखिए पहले तो इसके मीनिंग को समझना पड़ेगा। अगर आप alphabet बना रहे हैं तो शब्दों को पे पकड़ होना चाहिए, reasoning बना रहे हैं तो शब्दों पे पकड़ होना चाहिए। अगर शब्दों पे पकड़ नहीं होगा तो आप सवाल आसानी से नहीं बना पाएंगे। जैसे यहां लिखा हुआ है कि which letter is fourth to the right of, मतलब कौन सा अक्षर चौथा राइट में है किसके, तो seventh letter from the left, बाएं से सातवें अक्षर के दाएं चौथा अक्षर कौन सा होगा इंग्लिश alphabet में, यही आपको बतलाना है। मींस अब यहां पे देखो क्या बोला कि बाएं से सातवें अक्षर कैसे बनाएंगे, तो बाएं से, चूंकि इंग्लिश alphabet का बात हो रहा है ना, नॉर्मल alphabet, इंग्लिश alphabet का मतलब होता है नॉर्मल alphabet, जहां भी केवल alphabet लिखा रहे या इंग्लिश alphabet लिखा रहे, इसका सिंपल सा मतलब होता है ए टू जेड।
अब हमसे सवाल बोला है कि ए से जेड में बाईं ओर से जो सातवां अक्षर है, सारे ट्रिक्स पे सब पे चर्चा करेंगे, पहले चीजों को समझना है आपको। बाएं से सातवां, तो लेफ्ट किधर से जाएंगे, हमारा लेफ्ट ए की तरफ से है, एक दो तीन चार पांच छह सात, क्या मिल गया, जी। अब समझिए, अब हमसे क्या बोला कि बाएं से सातवें अक्षर के दाएं चौथा अक्षर कौन सा होगा, ये आपको बतलाना है। अब समझिए, अब क्या हुआ, तो लेफ्ट से सेवेंथ लेटर तक तो पहुंच गए, अब इसके राइट में फोर्थ जाना है। अब जी के राइट में एच आएगा कि एफ आएगा, ये भी कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है, चूंकि कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि राइट फ्रॉम राइट मतलब जेड से ए हो रहा है तो जी के राइट में जाएंगे तो एफ की तरफ जाएंगे, लेकिन वो गलत हो जाएगा। देखिए ऊपर परिभाषा को ध्यान से पढ़िए, लिखा हुआ है कि there is no any direction of alphabet और द LETTERS ऑफ alphabet, मतलब वर्णमाला या वर्णमाला के किसी भी अक्षर का अपना बायां दायां नहीं है। जब कभी भी राइट और लेफ्ट जाना होगा आप अपने राइट और लेफ्ट के अनुसार ही जाएंगे। जैसे हमसे बोला गया कि भाई लेफ्ट से जो सेवेंथ लेटर है जो कि जी है उसके राइट में, तो अब जी का राइट, तो हमारा राइट किधर है, एच की तरफ है, तो अब जी के राइट में आपको फोर्थ जाना है, एक दो तीन चार, जी के राइट में फोर्थ, राइट फोर्थ। और अगर हम इधर जाते तो जी से इधर क्या हो जाता, लेफ्ट हो जाता, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। ये हमारा आंसर हो गया। इतना लिखना नहीं है, ये सब तो अभी आपको समझा रहे हैं, ये सब सवाल का आंसर तो एक सेकंड में आपके दिमाग में आ जाएगा, बट अभी समझिए बेसिक से, इसके बाद ट्रिक्स पे आएंगे हम लोग। क्या बोला गया, इन शॉर्ट क्या बोला गया कि आपको जब कभी भी आप सवाल बनाएं तो हमेशा बायां दायां आप अपने लेफ्ट और राइट के अनुसार ही निर्धारण करें। क्लियर हो गया सब लोगों का? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम कुछ सवालों को देखेंगे और इसको बनाने का ट्रिक्स क्या होता है उस पे भी चर्चा करेंगे। देखिए हमारा अगला स्लाइड क्या है, यहां पे एक ट्रिक दिया हुआ है आपको, ये ट्रिक को आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। ये जो ऊपर ट्रिक दिया हुआ है, अभी दूसरा सवाल भी हम लोग बनाएंगे, पहले इस ट्रिक को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। क्या लिखा हुआ है सो देखिए, जब कभी भी alphabet में फ्रॉम लेफ्ट से लेफ्ट रहे या फ्रॉम राइट टू राइट रहे तो हमेशा माइनस करना है। हमेशा क्या करना है, माइनस। क्या माइनस करना भी बताएंगे। अगर क्वेश्चन में फ्रॉम लेफ्ट टू राइट रहे या फ्रॉम राइट टू लेफ्ट रहे तो हमेशा क्या करना है, ऐड करना है। इस चीज को दिमाग में बैठा लीजिए। Right, from right to right या फ्रॉम लेफ्ट टू लेफ्ट तो minus, from left to right या फ्रॉम राइट टू लेफ्ट तो क्या हो जाएगा, प्लस। जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में पहले हम लोग देख लेते हैं इस फॉर्मूला को लगा करके। चलिए पहले हम लोग प्रीवियस सवाल को ही उस फॉर्मूला से बनाते हैं, फिर आगे भी एक सवाल है, ऐसा हम लोग बहुत सारे सवालों को सॉल्व करेंगे। अभी देखिए क्या है, अब यही क्वेश्चन है, इसको बनाना कैसे है, तो सबसे पहले तो पोजीशन याद होना चाहिए, बिना पोजीशन याद हुए आप क्वेश्चन को नहीं बना पाएंगे। अब यहां पे क्वेश्चन में देखो क्या लिखा हुआ है, फ्रॉम लेफ्ट, पहले फ्रॉम वाले को हमेशा लिखना है। क्या लिखा हुआ है, फ्रॉम लेफ्ट, बस ऐसे लिख देना है, फ्रॉम लेफ्ट कितना है तो सेवेंथ, मतलब बाएं से सातवां। फिर टू वाले को देखो, टू द क्या है आपका, टू द राइट, कितना है टू द राइट तो फोर्थ, तो यहां आप लिख देंगे टू राइट, राइट कितना लिख देंगे चार। बस ये काम आपको करना है, यही काम आपको बस क्या करना है, करना है चार। अब देखिए क्या है, अभी हम लोगों ने फ-, क्या देखे यहां पे, अभी हम लोगों ने फॉर्मूला देखा है, जस्ट अभी देखा है कि from left to right, formula क्या कहता है, देखो कि from left, sorry, from left to right अगर दिया रहे तो हमेशा ऐड करेंगे, मतलब अलग-अलग डायरेक्शन में ऐड करेंगे। तो पहले तो इन दोनों को जोड़ दो, तो सेवन और फोर कितना हो जाएगा, ऐड करेंगे कितना हो जाएगा इलेवन। अब समझो यहां पर एक बात तो क्लियर हो गया कि अगर क्वेश्चन में फ्रॉम लेफ्ट रहे टू द राइट रहे तो हमेशा ऐड करेंगे। तो सात और चार कितना हो गया ग्यारह, मतलब alphabet का ग्यारहवां अक्षर हमारा आंसर होगा। alphabet का जो ग्यारहवां पोजीशन वाला, अ, लेटर होगा वो हमारा क्या होगा, आंसर होगा। लेकिन एक सवाल हमारे दिमाग में अभी कौंध रहा होगा कि सर यहां पे लेफ्ट भी है, यहां पे राइट भी है। आपके दिमाग में ये बात एकदम आ रहा होगा कि सर यहां पे लेफ्ट भी है, यहां पे राइट भी है, तो ये जो इलेवेंथ जो आया है हमारा आंसर सेवन और फोर जोड़ने पर, वह इलेवन किधर से लेंगे? चूंकि लेफ्ट से इलेवन कुछ और होगा और राइट से इलेवन कुछ और होगा, तो अब ये चीज भी आपको कहीं नोट डाउन कर लेना है कि हमेशा फाइनल रिजल्ट का काउंटिंग उधर से करना है जिधर से फ्रॉम लगा रहे। तो फ्रॉम लेफ्ट जाना है कितना, ग्यारह, और फ्रॉम लेफ्ट इलेवन जाने का मतलब क्या है, ए टू जेड में इलेवन, और आपने पोजीशन ही याद कर रखा है ए से जेड का कि इलेवन पे क्या होता है तो के होता है। तो हमारा आंसर डायरेक्ट क्या हो जाता, के इलेवेंथ लेटर फ्रॉम लेफ्ट। क्लियर है? तो ये चीज आपके दिमाग में एकदम बैठ जाना चाहिए। एक और सवाल देखते हैं, जल्दी से एक और सवाल देख लेते हैं हम लोग जो यहां पे दिया हुआ था, which letter is fourth to the left of seventeenth letter from the left in English alphabet. सबसे पहले फ्रॉम वाले को लिखो, एकदम जल्दी जल्दी लिखना है, फ्रॉम लेफ्ट। धीरे धीरे ये सब लिखने का आदत छोड़ देना है, मन में जोड़ना घटाना है, अभी बेसिक है इसलिए थोड़ा थोड़ा बतला रहे हैं। फ्रॉम लेफ्ट कितना जाना है, सत्रह। फिर यहां पे लिखो टू, किधर चला गया, हाँ टू लेफ्ट, अच्छा टू भी यहां पे लेफ्ट ही है, टू लेफ्ट कितना जाना है, फोर्थ। अब आप लोग यहां पे गौर से देखिए, यहां पे ध्यान से देखिए, फ्रॉम लेफ्ट टू लेफ्ट, जब फ्रॉम लेफ्ट से लेफ्ट रहे या फ्रॉम राइट से राइट रहे तो माइनस करते हैं, तो यहां फ्रॉम लेफ्ट से लेफ्ट जाना है तो हम लोग माइनस कर देंगे, सेवनटीन में से चार चला जाएगा, कितना आ जाएगा, थर्टींथ। फिर वही सवाल कि सर थर्टींथ किधर से काउंट करेंगे फाइनल रिजल्ट लाने के लिए, तो जिधर से फ्रॉम लगा रहेगा, तो फ्रॉम लेफ्ट ही दिया हुआ है, बाएं से जाना है आपको कितना, तेरहवें अक्षर तक, और वही आपका आंसर होगा। चूंकि इंग्लिश alphabet है मतलब ए टू जेड है, और बाएं से जाना कितना है, thirteenth from, thirteenth from left, thirteenth from left. बाएं से जाना कितना है, तो बाएं से जाना है हमको तेरह, और आपको पोजीशन याद है एबीसीडी का कि तेरह पे क्या होता है, तो तेरह पे होता है एम, तो हमारा आंसर क्या हो गया, एम। क्लियर हो गया सब लोगों को, यहां तक कोई दो राय है? तो अगर ये चीज आप समझ गए हैं तो आप उम्मीद करते हैं कि alphabet का जो पहला बेसिक जो होता है वो चीज आपको क्लियर हो गया है। अगले वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, तो बहुत सारे क्वेश्चंस को इस पे अभ्यास करवाएंगे, आपको प्रैक्टिस करवाएंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको कहीं भी कोई दिक्कत आए, कोई भी कोई परेशानी आए किसी भी लेक्चर में, किसी भी टॉपिक में, कोई भी सजेशन आप देना चाहें तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, या CREATORSSUPER30 के जो भी, अ, ऑफिशियल्स हैं उनके मोबाइल नंबर पे, हमारे ऑफिस का मोबाइल नंबर नीचे आपको दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा, वहां पे आप कॉल करके चीजों को समझ सकते हैं। तो मैं शुभम तिवारी, आज के लिए इतना ही। Bye bye, have a nice day प्यारे विद्यार्थियों, फिर आपसे मुलाकात होगी अगले क्लास में। बाय।